हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। मैं नमित आप सबका वेलकम करती हूँ आपके अपने चैनल Commerce Hurricanes पर। बच्चों, आज जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो है types of HR planning. HR planning से रिलेटेड और भी बहुत से टॉपिक्स हम ऑलरेडी कर चुके हैं, जैसे कि मीनिंग, फीचर्स, एडवांटेजेस, प्रोसेस और भी बहुत कुछ। तो वो सारे टॉपिक्स आप देख सकते हैं, वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि हमारी Human resource planning दो तरीके से होती है, या तो हम लंबे समय के लिए प्लानिंग करते हैं या हम शॉर्ट पीरियड के लिए प्लानिंग करते हैं। यानी कोई नया प्रोजेक्ट या ऑब्जेक्टिव हमें हासिल करना है तो उसके लिए हम एम्प्लॉयज हायर कर लेते हैं और जैसे ही हमारा काम पूरा होता है हम उन्हें जॉब से निकाल देते हैं। इसी के बेसिस पर हमने ये सारा कॉन्सेप्ट तैयार किया था कि HR planning टू टाइप से होती है। शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टाइम जो है वो दो साल तक के लिए होती है, मतलब दो साल से ऊपर नहीं जाएगी ये। जब आप दो साल तक के लिए देखते हो कि हमें कितना एचआर चाहिए और कैसा उनके अंदर नॉलेज स्किल्स होना चाहिए, तो वो शॉर्ट टाइम में आता है। और लॉन्ग टाइम एचआर वो होता है जब दो साल से ज़्यादा पीरियड के लिए आपको एम्प्लॉयज़ हायर करने हैं, जिनको हम परमानेंट एम्प्लॉयज़ भी कहते हैं। क्लियर हो गई बात? चलिए आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फर्स्ट है problems faced in short term plan. जब हम थोड़े समय के लिए यानी दो साल तक के लिए प्लान्स कर रहे होते हैं ना कि हमें कितना मैन पावर चाहिए, तो सबसे पहले हमें यह देखना होता है कि हम जिन एम्प्लॉयज के साथ काम कर रहे हैं वो कैसे हैं, हमारा एग्जिस्टिंग स्टाफ कैसा है, उनकी नॉलेज लेवल स्किल कैसी है। ठीक है, कहीं ऐसा तो नहीं कि समय के साथ वो आउटडेटेड हो गए हैं, उन्हें टेक्नोलॉजी की नॉलेज नहीं है। अगर ऐसा है तो हमें वो चीज़ें दूर करनी होंगी। ठीक है, तो जब हम शॉर्ट टाइम में काम करते हैं तो सबसे पहले हम अपने एग्जिस्टिंग स्टाफ को देखते हैं। तो हमारे पास तीन तरह का होता है प्रॉब्लम। फर्स्ट है वीक इंक्यूबेंट, यानी जब हमारे एम्प्लॉयज वीक होते हैं, यानी वो ज़्यादा टैलेंटेड नहीं है, स्किल्ड नहीं है, उन्हें टेक्नोलॉजी की नॉलेज नहीं है, चेंजिंग एनवायरनमेंट के साथ वो कोऑप नहीं कर पा रहे। ठीक है, स्ट्रॉन्ग इंक्यूबेंट का मतलब होता है कि कई बार हम क्या करते हैं, किसी पर्सन को हायर कर लेते हैं और जब वो हमारे साथ काम करने लगता है तो हमें ये पता चलता है कि हमने जिस पोस्ट पे उसे रखा है ना वो उससे भी ज़्यादा काबिल है, यानी हम उससे ज़्यादा काम अगर उसे देंगे, उससे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी और चैलेंजिंग जॉब देंगे तो वो कर सकता है, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ठीक है, और थर्ड है अनएक्सपेक्टेड वैकेंसी, यानी कि अचानक से वैकेंसी क्रिएट हो जाती है, जैसे किसी ने रिजाइन दे दिया अचानक से या किसी की अचानक डेथ हो जाना। ठीक है, तो वो अनएक्सपेक्टेड है, यानी आपने सोचा नहीं था बट आपको अचानक से वैकेंसी मिल गई। ठीक है, ये तीन प्रॉब्लम्स आती हैं जब हम अपना एग्जिस्टिंग स्टाफ को चेक कर रहे होते हैं। अब इन प्रॉब्लम्स को दूर कैसे किया जाए?
भाई प्रॉब्लम तो समझ आ गई, मैं उसको सोल्यूशन भी तो करना है एचआर डिपार्टमेंट को। तो अगर आपके पास वीक एम्प्लॉयज हैं तो आप उनके लिए क्या करेंगे? जॉब से थोड़ी ना निकाल देंगे, क्या करेंगे आप उनके लिए? How can you solve this problem? First of all changing the man, यानी मैन को चेंज करना है, ठीक है, उसकी पर्सनालिटी निखारनी है, उसे ट्रेनिंग देनी है, डेवलपमेंट करना है, उसको नई नई स्किल्स सिखानी है ताकि वो बदलते समय के साथ कोऑप कर सके, ठीक है। देन चेंजिंग द टास्क, काम चेंज कर दो, जॉब चेंज कर दो, जिस पोस्ट पे उसे रखा है उससे हटाकर किसी और पोस्ट पे रखो जिसके काबिल वो है। हो सकता है कि भाई ज्यादा टेक्नोलॉजी उसको नहीं आती, ज्यादा टैलेंटेड वो नहीं है, ठीक है, तो उसको सपोज वो मैनेजर है लेकिन वो मैनेजर के लायक काम नहीं कर रहा, तो उसको उससे नीचे की पोस्ट पे रख दीजिए, कोई और काम दे दीजिए, ठीक है, या मैनेजर की पोस्ट पर ही उसका वर्कलोड कम कर दो, कोई ऐसा काम उसे दो जो वो कर सके, ठीक है। And third, change the man and task, मतलब पहले उस आदमी को ट्रेंड करो, उसको इम्प्रूव करो और उसके बाद उसकी जॉब भी चेंज कर दो, दोनों चीजें चेंज कर दो, तो वो एक नया पर्सन बन के आएगा और, और अच्छे से काम करेगा, ठीक है जी। अब बात करते हैं अगर कोई एम्प्लॉय स्ट्रांग है तो उसके लिए क्या किया जाए, क्योंकि अगर आपने स्ट्रांग एम्प्लॉय को प्रॉपर फीडबैक नहीं दिया, प्रमोशन बोनस नहीं दिया, उसका ध्यान नहीं रखा, तो वो कंपनी छोड़ के भाग जाएगा, ठीक है। तो स्ट्रांग पर्सन को रोक के रखना भी जरूरी है। वो हम कैसे कर सकते हैं? First, assign more responsibilities and challenging job, उसे ज्यादा से ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज दो, ज्यादा से ज्यादा टफ काम दो, क्योंकि वो उस काम को करने के काबिल है, ठीक है। थर्ड, सेकंड, टेक एडवाइस या सजेशंस फ्रॉम देम, मतलब टाइम टू टाइम उससे एडवाइस लेते रहिए, सजेशंस लेते रहिए। इससे क्या होगा, वो पर्सन मोटिवेट फील करेगा, उसे लगेगा कि हाँ मैं भी कंपनी का एक हिस्सा हूँ भाई, हर इंपॉर्टेंट डिसीजन में मुझे इन्वॉल्व किया जाता है, यानी कि वाकई कंपनी मेरी काबिलियत पहचानती है, ठीक है, उसको थोड़ा प्राउड फील होगा। थर्ड, चेंज द जॉब, उसकी जॉब चेंज कर दो भाई, उसको प्रमोशन दे दो, ठीक है, या उसका डिपार्टमेंट चेंज करके और चैलेंजिंग जॉब्स उसको दे दो। ये तो था short term planning. I hope सबको समझ आया। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब हम बात करते हैं लॉन्ग टर्म प्लानिंग की। जब हमें लंबे समय के लिए प्लान करना है तो हम एग्जिस्टिंग स्टाफ के साथ नहीं कर सकते, हमें क्या करना पड़ेगा कि बाहर से लोगों को अप्लाई एम्प्लॉय करना पड़ेगा, जॉब्स देनी पड़ेगी। अब बाहर से एम्प्लॉय अगर आ रहा है तो उसके लिए एक प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है, जो कि है first projecting man power requirement, यानी सबसे पहले आप ये चेक करोगे कि मुझे और कितने नए एम्प्लॉयज की जरूरत है, ठीक है। Second, check existing man power inventory. Suppose करते हैं आपको लगा कि आपको, अ, 50 और एम्प्लॉयज की जरूरत है, ठीक है, फिर आप ये भी चेक कर लो कि आपके पास एग्जिस्टिंग मैन पावर इन्वेंट्री कितनी है। सपोज करते हैं आपके पास है 50 लोग पहले से ही, 50 और चाहिए, तो टोटल 100 एम्प्लॉयज के साथ आपको काम करना है।
Third, recruitment and selection. अब आप क्या करोगे, जो नए लोग आपको हायर करने हैं उनको रिक्रूटमेंट करने का काम करोगे, यानी उनको बताओगे कि कंपनी में वैकेंसी है ताकि वो अप्लाई कर सके। अरे कोई अप्लाई ही नहीं करेगा तो तुम सेलेक्ट कैसे करोगे, है ना। तो आप एडवर्टीजमेंट देंगे, चाहे न्यूज़पेपर में, टीवी चैनल्स पर, या फिर कैंपस प्लेसमेंट करेंगे, या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आएंगे, ठीक है। इस तरीके से आप अलग-अलग जगह से लोगों को अट्रैक्ट करेंगे कि वो आपकी कंपनी में अप्लाई करे। फिर एक सिलेक्शन टेस्ट होगा, पूरा प्रोसेस होगा, रिटन टेस्ट, इंटरव्यू, डेमो, पता नहीं क्या क्या। उसके बाद आप एक बेस्ट पर्सन को सिलेक्ट कर लोगे। फिर मैन पावर डेवलपमेंट, अब आप उसे ट्रेनिंग भी देंगे, क्योंकि जो इंसान आपकी कंपनी में आया उसे पहले कंपनी की वर्किंग समझानी पड़ेगी, थोड़ा सा ट्रेंड करना पड़ेगा। और लास्ट में आप क्या करेंगे, उसका परफॉर्मेंस का अप्रेजल करोगे और उसे फीडबैक दोगे। यानी आप ये चेक करोगे कि जो काम उसे दिया गया है वो कैसे उसे परफॉर्म कर रहा है, अच्छे से कर पा रहा है कि नहीं। कहीं अगर उसको दिक्कत आ रही है तो उसकी वो प्रॉब्लम खत्म करके गाइडेंस देना, ठीक है, उसको प्रॉपर बोनस कमीशन देना, अगर वो बहुत ही अच्छा काम कर रहा है तो उसे प्रमोशन देना, रिकॉग्निशन देना, ये सारी चीजें करना, ठीक है, ताकि एम्प्लॉय को पता लगे कि वो काम कैसा कर रहा है। तो I hope आपको क्लियर हो गया है ये टॉपिक। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। Bye bye, have a good day.